आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Margaret Court Australia का हाईएस्ट ऑनर रिसीव कर रही है और लोग बहुत ज्यादा खुश नहीं है। क्यों, हम इस लेक्चर में जानेंगे। हमने Test Series लॉन्च की हुई है दोस्तों, काफी अट्रैक्टिव डिस्काउंट्स है, आप जरूर इनको अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगले मंथ से मैं ट्रैवल करने वाला हूं तो अपडेट्स डालूंगा। देखिए, हाईएस्ट ऑनर देना तो चाहिए मार्गरेट को। 48 साल से भाई इनके पास वर्ल्ड रिकॉर्ड है। टेनिस प्लेयर है, आपको बता दूं Margaret Court, आपने सुना भी होगा इनका नाम। 26 जनवरी को 78 साल की है ये। इनको Companion in the General Division of the Order of Australia, ठीक है, ये हाईएस्ट ऑनर है, इनको दिया जाएगा। लेकिन बहुत लोग इसका विरोध कर रहे हैं। 24 ग्रैंड स्लैम सिंगल्स टाइटल इन्होंने जीते हैं। Grand slam, Australian Open, US Open, French Open, Wimbledon, चारों आप जीत लो ग्रैंड स्लैम। तो 24 ग्रैंड स्लैम सिंगल टाइटल्स इन्होंने जीते हैं। लेकिन LGBTQI, lesbian, gays, bisexual, transgenders, queers and intersex के ले के ऊपर जो इनके व्यूज है ना, तो बहुत ज्यादा इनको तवज्जो नहीं दिया दिया जा रहा है। इनफैक्ट बहुत समय से यह भी बात चल रही है कि इनका नाम ही हटा दो, Margaret Court Arena. Margaret Court Arena में इनका नाम है भाई। देखो, इतना, इतनी ज्यादा फेमस है, रिकॉर्ड है इनके इनके मतलब इन्होंने रिकॉर्ड कायम किया है। Australia की सबसे फेमस टेनिस प्लेयर रही है ये। तो Margaret Court एरिना जो इनके नाम पे ही है, एक तरीके से सेकंड लार्जेस्ट स्टेडियम है मेलबर्न पार्क में, जहां पे ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है। तो बहुत लोग तो ये तक कह रहे हैं कि इनका नाम ही हटा दो। हम इनके व्यूज की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, 13,100 सब्सक्राइबर, आप यही ज्वाइन करिएगा। तो अब Australia के प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, मतलब उन्होंने ये बोल दिया है कि मैं इस पे कमेंट नहीं करना चाहूंगी, क्योंकि ये जो अवार्ड है इंडिपेंडेंट प्रोसेस के थ्रू दिया जाता है और अभी it hasn't been announced and I have no official knowledge of those things. मतलब अभी ये भी नहीं पता है कि इनको अवार्ड दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा, मुझे तो फिलहाल इसकी जानकारी नहीं है। ये पूरा इंडिपेंडेंट प्रोसेस है, डिवॉइड ऑफ ऑल पॉलिटिक्स, इसमें कोई भी पॉलिटिक्स इन्वॉल्व नहीं है। लेकिन Australia के विक्टोरिया के जो स्टेट प्रीमियर हैं डैनियल एंड्रयूज, उन्होंने बोला है कि मैं तो इसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता। देखिए, मार्केट, Margaret Court इतनी अनपॉपुलर क्यों है? ये रेसिस्ट हैं, होमोफोबिक हैं, जिस तरीके से ये अटैक करती हैं, रेसिज्म को बढ़ावा देती हैं, ये एलजीबीटी क्यू कम्युनिटी को ये बोलती हैं ट्रांसजेंडर्स तो वर्क ऑफ द डेविल हैं, ये तो शैतान के बच्चे हैं, और इतने भयानक भयानक स्टेटमेंट देती हैं एलजीबीटी को लेके कि लोग इनसे बहुत खफा हैं। आपको इनके कुछ स्टेटमेंट बताता हूं। Australia ने जब 2017 में सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज करने की कोशिश की, कोशिश का मतलब वो सफल हुए। तो इन्होंने क्या बोला कि जो टेनिस कोर्ट है ना, फुल ऑफ लेस्बियंस, यहाँ पे लेस्बियंस ही भरी पड़ी हैं, है ना, और ये खेल को बिगाड़ देंगी, गंदा कर देंगी। प्लस जो ट्रांसजेंडर्स हैं, and transgenders are the work of devil, वो तो शैतान है एक तरीके से, शैतान के बच्चे हैं जो ट्रांसजेंडर्स पैदा होते हैं या जो बाद में हो जाते हैं, तो दैट्स नॉट गुड। और उसके बाद इन्होंने साउथ अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में जो ये पूरा अपार्थाइड, आपको पता ही है कि रंग भेद वाला जो मसला था, तो उसके खिलाफ है ये। इन्होंने बोला कि देखिए ये जो रंग भेदी, मतलब जो व्हाइट अपने आप को सुपीरियर मानते हैं, वो बिल्कुल सही है, वो एक तरीके से एकदम इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो इस तरीके के रेसिस्ट रिमार्क्स जो है वो Margaret Court पास करती हैं, काफी स्टेटमेंट दिए हैं आपको, और मैं इनको इनके स्टेटमेंट बताता हूं। यहां पे क्या हुआ था कि जब 2011 में French Open mixed doubles champion Casey Dellacqua और उनकी पार्टनर अमांडा जूड, ये लेस्बियंस हैं, तो इन्होंने शादी की और जब इन्होंने बच्चे को जन्म दिया तो ये लिखती हैं कि ये बहुत ही ज्यादा दुखद है कि जो बच्चा है उसको पिता का प्यार नहीं मिलेगा। इस तरीके के ऑफेंसिव स्टेटमेंट, होमोफोबिक स्टेटमेंट ये देती हैं। और एलजीबीटी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है Australia की कम्युनिटी का, Australia की कम्युनिटी का पार्ट है ये। और यहाँ पे डैनियल एंड्रयूज ने यही बोला है कि हमारे यहाँ इक्वालिटी है, चाहे एलजीबीटी हो चाहे कोई भी हो, सबको राइट है, डिग्निटी से रहने का अधिकार है, कोई भी उनको इस तरीके से अटैक नहीं कर सकता। देखिए दोस्तों, मेरा मानना क्या है, आपको बता दूं कि हमारे हिंदुइज्म में, मैं थोड़ा सा यहाँ पे स्पिरिचुअल होऊंगा, एलजीबीटी को बहुत ही ऊपर रखा गया है। इनफैक्ट कई बार आप अर्धनारी का स्वरूप देख लीजिए हमारे यहाँ, इनफैक्ट महाभारत में भी जिस तरीके से ट्रांसजेंडर्स का यूज, ट्रांसजेंडर्स की बातें की गई हैं, भाई उनको बहुत ऊपर रखा गया है। नेचर ने जिसको, देखिए इसमें उन लोगों का क्या कसूर है, अगर नेचर ने, मदर नेचर ने, भगवान ने आपको बनाया है तो आप, भगवान जब इसमें भेद नहीं कर रहा तो हम कौन होते हैं, हमारी क्या औकात है कि हम इन लोगों को नीचा दिखाएं या गलत कहें, जब भगवान ने ही इनको बनाया है। आपको लगता होगा कि अरे सर ऐसा कुछ नहीं है, ये लोग बदमाश होते हैं, फलाने धमाका। मैं आपको एक चीज बताता हूं, हम लोग ऐसे पैदा हुए हैं इसलिए हम लोग बोल रहे हैं, लेकिन आप एक मिनट उनको, उनकी जगह अपने आप को रख के देखिए, या अभी आपकी प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होगी। ये वैसे ही होगा कि आप बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं और मैं यही बोलूं कि अरे क्या तुम्हारी प्रॉब्लम है, कुछ नहीं है, तुम एक नंबर के नाकारे हो, आपको क्रिटिसाइज करना शुरू करो तो आपको बुरा लगेगा। तो एक तरीके से अगर आप अपने आप को उनकी जगह रख के देखें तब आपको प्रॉब्लम समझ में आती है। तो जब नेचर नहीं बना दिया तो हम क्वेश्चन कर ही नहीं सकते।
एनीवे वो एक अलग टॉपिक है। तो यहाँ पे Australia भी यही कह रहा है कि भैया एलजीबीटी को बिल्कुल यहाँ पे डिग्निटी ऑनर से रहने का अधिकार है, और जिस तरीके के Margaret Court के स्टेटमेंट आते हैं तो डैनियल एंड्रयूज ने ही बोला कि मैं तो इस अवार्ड को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, यह हाईएस्ट ऑनर उसी को मिलना चाहिए जो डिजर्व करता हो। डेफिनेटली Margaret Court एक बेहतरीन टेनिस प्लेयर है, सुपर्ब टेनिस प्लेयर है, लेकिन एक रेसिस्ट और होमोफोबिक हैं ये, ये भी कोई नकार नहीं सकता जिस तरीके के स्टेटमेंट देती हैं। यहाँ तक John McEnroe, Martina Navratilova, Billie Jean, इन सब ने तो इनको क्रेजी आंट बोला है। फिफ्टियथ एनिवर्सरी अभी 2020 में जब, अ, इनकी मनाई गई, एक साल में इन्होंने ग्रैंड स्लैम जीता 1970 में, तो एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ रॉड लेवर एरिना में, वो भी बड़ा डिप्रेस्ड इवेंट, इवेंट था, कोई आया ही नहीं, लोग भी इनको सपोर्ट नहीं करते हैं कि लोग जो होते हैं ना वो अच्छाई को ही सपोर्ट करेंगे, भले ही कोई भी इंसान कितना भी बुरा हो लेकिन उसमें अच्छाई होती है। हाँ, लोगों का माइंड थोड़ा वल्नरेबल होता है, उनको आसानी से बहकाया जा सकता है, तभी तो हम सर्वाइव करते आ रहे हैं ना, वरना तो खत्म हो जाते। तो अच्छाइयां तो है इस दुनिया में, अच्छाई है, ठीक है। तो यहाँ पे रॉड लेवर एरिना में भी लोग इनको मतलब बहुत पसंद नहीं करते। हाँ, एक ग्रुप है इनको बहुत पसंद करता है, लेकिन ज्यादातर लोग काफी अनपॉपुलर हैं जिस तरीके के स्टेटमेंट ये देती हैं। उसके बाद दोस्तों, अच्छा ये सब तो मैंने बता ही दिया स्टेटमेंट जो है। फिर Margaret Court के कितने अचीवमेंट्स हैं, 24 ग्रैंड स्लैम सिंगल टाइटल्स इन्होंने जीते हैं, 19 वुमेन्स डबल्स मेजर्स, 21 मिक्स्ड डबल क्राउन्स जीते हैं। ये उन तीन प्लेयर्स में से एक हैं जिन्होंने ग्रैंड स्लैम बॉक्स्ड सेट, मतलब 4 grand slam in singles, doubles and mixed doubles, only player है to have done it twice, दो बार करने वाली। कहने का मतलब यही है कि इतने सारे इनके पास खिताब है, मतलब एक तरीके से Australia की टेनिस के सचिन तेंदुलकर हैं ये। तो इतनी जबरदस्त प्लेयर, नो डाउट कितना गजब टैलेंट Australia की आन बान शान है, लेकिन जिस तरीके से इनका स्टैंड है, स्टेटमेंट देती हैं, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। सेरेना विलियम्स ने 23 ग्रैंड स्लैम सिंगल जीते हैं। देखिए जॉन मैकेनरो जो है वो काफी ज्यादा क्रिटिक है Margaret Court के, तो वो तो बिल्कुल ही कुछ भी उनको मिलता है तो Margaret Court के ऊपर चढ़ जाता है एकदम। तो यहाँ पे मैकेनरो ने बोला था कि बस दो दो ग्रैंड स्लैम और जीत जाओ यार, आप इनका रिकॉर्ड तोड़ दो ताकि जिस तरीके के इनके ऑफेंसिव व्यूज हैं ये ना है। अभी Margaret Court रिटायर 1991 में हुई, उसके बाद क्या कर रही हैं, पेंटोकोस्टल मिनिस्टर रही है ये। पेंटोकोस्टल एक तरीके से प्रीस्ट उनकी पोजीशन होती है, इन्होंने पेंटोकोस्टल चर्च फाउंड किया था, तो उसी की ये देखभाल कर रही हैं। तो ये जो डिसीजन आया है ये काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल है। अब ऐसे व्यूज देते हैं, देखिए अगर आप एकदम पब्लिकली ऐसे उल्टा सीधा बोलोगे, गलत पब्लिकली क्या वैसे प्राइवेट में भी नहीं बोलना चाहिए, तो, तो फिर ये गलत है ना। मैंने आप, मैं फिर वही बोलूँगा कि मेरे व्यूज यही है कि भाई देखो मैं जो हूं जितना मैंने पढ़ा है, मैं तो नेचर को सबसे ऊपर मानता हूं। तो अगर नेचर ने लाइफ को दिया है, अगर उनको ऐसा बनाया तो हम, हमारी औकात ही नहीं है। पहली बात तो इंसान अपने आप को ऊपर समझना बंद कर दे, हमारी कोई औकात नहीं है। किसी ने उल्का पिंड बिन गया, सब साफ हो जाएगा, एवरीथिंग विल बी फिनिश्ड। तो हम कुछ नहीं है यार। Ten to the power sixty Hubble limit, ten to the power minus thirty four Planck limit, हम एक मीटर में आते हैं, है ना, हमारी कोई औकात नहीं है। तो जितना ज्यादा हम नेचर की पूजा करें, नेचर से दब के रहें, उतना ही अच्छा होगा। वरना देखिए ना, कोरोना में क्या हुआ, पैंडेमिक ने क्या किया, वो खाली एक झलक भर थी। जिस दिन नेचर को गुस्सा आया ना, बैंड बजा देगा, मतलब उसको खाली चुटकी, भगवान को बस चुटकी बजानी है, हम सब साफ हो जाएंगे। तो इसीलिए हमको रिस्पेक्ट करनी चाहिए नेचर ने जो दिया है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.